मैं आपनी और से और पूरे भारत की और से अस्ट्रेलिया को और विशेज़ुप से COVID-19 से प्रभावी सभी लोगों और परिवारों के प्रती हार्दिक सम्वेदना प्रगट करना चाहूंगा. इस वैश्विक महामारी ने विश्व में हर प्रकार की ववस्ता को प्रभावित किया है। लेकिन थोड़ी निराशा भी है क्योंकि हमें भारत में आपका गर्म जोस्ती से स्वागत करने का आउसर नहीं मिल पाया। पहले जन्वरी में और फिर पिछले महिने हम आपकी भारत यातरा की प्रचिशा कर रहे थे। लेकिन दुर्भागेवस दोनों ही बार यातरा स्थगित करनी पड़ी। हमारी आज की मुलाकात आपकी भारत यातरा का स्थान नहीं ले सकती है। एक मित्र के नाते मेरा अपसय आग्रह है कि स्थीती सुधरने के बाद आप शिग्र सब परिवार भारत यातरा का प्लान करें और हमारा आतित्य स्विकार करें। एक्सलेंसी भारत ऑस्ट्रेलिया सम्मन्द विश्त्रुत होने के साथ साथ गहरे भी हैं। और यह गहराई आती हैं हमारे शेर्ड वेल्यूज, शेर्ड इंट्रेस, शेर्ड जोग्रोफी और शेर्ड अबजेक्टिव से। पिछले कुछ वर्षों में हमारे सयोग और तालमेल में अच्छी गती आई हैं। यह सोभाग्य की बात है कि हमारे समंधों की बागडोर का एक छोर आप जैसे ससक्त और बिजनरी लीडर के हाथ में हैं। मेरा मानना है कि भारत और ऑस्टेलिया के समंधों को और ससक्त करने के लिए यह परफेक्ट समय हैं। परफेक्ट मोका है। अपनी दोस्ती को और मजबुत बनाने के लिए हमारे पास असीम संभावनाएं हैं। यह संभावनाएं अपने साथ चैलेंजीज भी लाती हैं। चैलेंजीज की किस तरह इस पोटेंशल को वास्विक्ता में ट्रांसलेट किया जाए। ताकि दोनों देशों के नागरिकों, बिजनेसिस, एकडेमिक्स, रीसर्चर्स, इत्यादी के बीच लिंक्स हो और जो और मजबुत बनें। कैसे हमारे सम्मन्त अपने खेत्र के लिए और विश्व के लिए एक फैक्टर और स्टैबिलिटी बनें। कैसे हम मिलकर ग्लोबल गुड के लिए कार्य करें। इन सभी पहलूँओं पर विचार की आवशकता है। एक्सलेंसी, समकालीन विश्वम है, देशों की एक दूसरे से अपेक्षाएं और हमारे नागरीकों की हम से अपेक्षाएं बढ़ गई है। Democratic values को share करने के नाते हम दोनों देशों का कर्तव है कि इन अपेक्षाओं पर हम खरें उत्रें। और इसलिए वैश्विक कल्यान के मुल्य जैसे लोक्तंत्र, रूल अफ लॉव, फ्रीडम, मिच्वल रिस्पेक्ट, इंटरनेशनल इंस्टिटूशन्स का सम्मान और पारदर्शीता, आदी को अफोल्ड करना और प्रोटेक्ट करना हमारी sacred responsibility है। यह एक प्रकार से बविश्य के लिए हमारी धरोहर है। आज जब अलग-अलग प्रकार से इन वैल्यूज को चैलेंज किया जा रहा है, तो हम आपसी संबंदों को मजबूत करके इने ससक्त कर सकते हैं। एक्सलेंसी, भारत अस्ट्रेलिया के साथ अपने समंधों को व्यापक तोर पर और तेज गती से बढ़ाने के लिए प्रतिबद्द है। यह न सिर्प हमारे दोनों देश्व के लिए महत्वपून है, बलकि इंडो पसिपिक शेत्र और विश्व के लिए भी आवशक है। मुझे प्रसनता है कि हमारे विभिन इंस्टिटूस्ट्रल डायलोग्स हमारे समंधों को और सबस्वंस प्रदान कर रहे हैं। कर दो